हेई गाइस सौगा सबका आपके अपने चलेंग टेक्स्टोकर में तो गाइस काफी टाइम हो गया है कि मैंने कोई facecam video नहीं बनाई है बट मैंने आपको बहुत सारी themes की video प्रोवाइड कि रही है मतलब अभी तक 75 से अबब मैंने आपको themes की video प्रोवाइड किया है हर theme एक दूसरे से काफी हद तक अलग होती थी और हर theme में कोई नहीं कोई special feature होता था बट गाइस आप मैंने सोचा चलो face to face कुछ बाते कर ले कि आज मैं बताऊंगा आपको top 10 MIU 11 की theme उसमें कोई नहीं कोई special feature है जो एक unique UI आपको provide करता है आपके device को यह जो themes है guys यह MIU 811 के साथ perfectly work कर रही है इसमें आपको किसी तरह की problem देखने को नहीं मिलती white और dark mode दोनों इसमें properly work कर रहा है मतलब एक तरह से dual sport आपको इन themes में मिलने वाला है तो यह themes मैंने हर एक video में review कर चुका हूँ इसमें जो पहली theme है उसका मैंने review नहीं किया है जो कि आपको जल्दी आज या कल तक आपको में में चैनल पर मिल जाएगा बट गाइस यह जो 10 themes हैं वो आपको बहुत amazing experience देगी एक बहुत अच्छा UI देगी आपके device को और सबसे जी बात है कि यह theme store पे available है तो यह कोई third party theme नहीं है इसमें included तो आप easily जाके से theme store पे भी search कर सकते हो यहाँ पे guys कुछ मैं इसके overview आपको दे देता हूँ कि कौन कौसी है theme और इनके मैं नाम यहाँ पे show करूँगा तो आपने उन नाम को simply search करना है अपने theme store पे वहाँ से जाके आप simplys को download कर सकते हो बहुत अच्छा UI guys और आप नीचे इनको use करो guys और अगर आपने मेरी video को शुरू से देखते आ रहे हो तो आपको इन themes के बारे में पता ही होगा और आप नीचे में को comment section में जरूर बताना कि आपको इन theme में से कौन सा video मदब ज़्यादा पसंद आया है तो guys पहली जो theme है वो है dual system version 11 यह guys 9.2 MB की file है बहुत easy to use है मेरी 11 के साथ compatible है properly dual mode को properly sport करती है मेरी 11 के साथ बहुत amazing इसमें icons देखने को मलते है बहुत unique इसमें UI देखने को मिलता है यहाँ पे आपको कुछ icons शो हो रहे होंगे जो मैंने इसके उपर briefly भी बात की अपनी पुरानी video में अगर आप चाहते हो तो चैनल पे जाके वो वीडियो भी देख सकते हैं और इसके जो डिजाइनर है वो कोस्ट नीटो सम्तिंग लाइक डेटा परनिशेशन नहीं उपारी है उनकी तो यहाँ पर गाइस नाम मैंशन कर दे रहा हूं मैं आप खुद ही समझ लेना क्योंकि मेरे से यह परनिशेट नह हमारे चैनल पे तो जो लोग मुझे डेली देखते हैं तो उनको इस थीम के बारे में पता ही होगा कि कूल कलर वर्जन 11 कितनी अमेजिंग थीम है अपने आप में ही क्योंकि इस थीम में आपको बहुत अच्छी तरह से कलरन कोंट्रास्ट बैगरांड टोटली चेंज आइक कोंट्रास्ट मैच परफेक्टली हुआ था तो यह मुझे यूज़ करके बहुत अच्छा एक्सपीरियंस देखने को मिला था और कहाला कि काफी लोगों को यह बहुत जारा पसंद आई थीम क्योंकि इस पे बहुत जारा कमेंट्स आये थे आपके कि यह बहुत अमेजिंग जिसमें आपको वाइट और स्काय ब्लू का एक डैडली कॉमिनेशन आपको तेखने को मिलेगा जो कि आपको लोगों पे आपके बैग्राउंड पे यहां थे कि आपके आइकर्स में जहां पर आपको डिफेंट कलर का डायलर पैड देखने को मिलता है डायलर पैड पर तो मुझे आज तक उनकी जो थीम से मुझे बहुत ज़्यादा प्रसंद आती है इसलिए मैं आपको वैसे प्रोइड करता हूं तो गाइस फोर्थ नंबर पे बात करें की वाइट एंड डार्क थीम अब गाइस इसमें आपको टोटली पिक्सल का एक्स्पीरियंस गूगल क एक्सपीरियंस गूगल का ओफिशल लोगो ऑन लोग स्टीन उसके बाद जो आपके आइकंस होते हैं वो आपको सेम तो सेम पिक्सल के देखने को मिलते थे पिक्सल 4 के देखने को मिलते थे यूई टोटली चेंज हो जाता था बैग्राउंड में अकर टैप करते हो तो वाइट और डाकबोर को यह प्रोपली स्पोर्ट करती थी थी और गाइस यह थीम बहुत अमेजिंग और सबसे ची बात है कि इससे जो डेटेलिंग से बहुत अच्छे से काम किया गया है अगर आप कमेंट करते हो कि हमें यह प्रॉलम आ रही है इस थीम में तो वो उसको ए और इसका जो साइज है वह 9.6 MB का और इसका डिजाइनर है वह एलेक्स वुल्फ डोग तो यह भी बहुत बड़े डिजाइनर है जो काफी टाइम से अमयु टैंग नहीं नाइन के टाइम से यह थीम डिजाइन कर रहे हैं तो इनकी भी थीम होती है वह बहुत ही अमेजिंग होती है वह बात करते हैं हम गाइस हाइड लेबल वर्जन 11 बेसिकली गाइस यह आयोस का अपडेटर वर्जन है जिसमें आपको आयोस का लुक साथ में नॉर्मल पिक्सल का लुक साथ में एक ओफिशल कलर फुल यू आई आपको देखने को मिला था इस थीम में हाइड सबसे बात है और इसमें जो डिटेलिंग पर बहुत अच्छे से काम किया गया है कि आपको यह बिल्कुल फर्क नहीं लगेगा कि आपको अलग तीम यूज कर रहे हो आपको यह एक सिमलर थीम है जो एक दूसरे को साथ प्रफेक्टली जूडी हुई है बट यह तीम दिफर बार आ चुका है आप समझ सकते हो यह डिजाइन कितने बड़े हैं जो इतने अच्छे अच्छे डिजाइन प्रवाइड करते हैं आपको तो हम इनको बोलते हैं कोस्तो बाकी आप खुद परनिशेट कर लो आपको अगर समझ जाए जाए उसके बाद गाई सिक्स नंबर पर हम बात करते हैं material mix version 11 आपको पता यह white और dark के साथ deadly combination वाली theme थी जो आपको बहुत amazing UI experience देती थी आपको इसकी look देखके बहुत हद तक आपको अलग experience देखने को मिलता था और यह white और dark का combination था perfectly match किया गया था हर एक जगह पे जहां पे आपको एक अलग look देखने को मिलता था और साथ ही साथ guys इसका जो internal interface था जहां पे आपको sky blue आपको background देखने को मिलता था और साथ ही जो internal जो मतलब एक size होता है जो आपको icons में होता है या icons के shape होती है वो perfectly maintain की गई थी अब guys जो इसका size है वो 24.5 MB का है जो इसके designer है वो zen है तो काफी time से यह developer बहुत अच्छी अच आपको clear कर दू कि जो भी मैं आपको themes provide करता हूं तो उनके developer होते हैं वो काफी certified होते हैं जो काफी time से themes बना रहे हैं इसलिए मैं आपको वैसी theme provide करता हूं तो इसलिए आप मेरी हर एक theme को ध्यान से देखा करो क्योंकि उसमें कोई ना कोई unique feature होता है जो उनकी मैं आपको provide कर करता हूं उसके बाद guys seven theme की बात की जाए तो वह है unique version 11 अब हाली में मैंने इस theme का review किया था white color की बहुत amazing theme है guys आपको इसमें white mode देखने को मिलेगा ये dark mode के साथ भी perfectly work कर रही है और आपको इसका interface guys बहुत ही unique लगेगा बहुत clean लगेगा आपको इसका जो UI है वो इक तरह से perfect बनाया गया है आपको इसको यूज करके ऐसे लगेगा कोई आप बहुत सारी पेचीदा सी चीज यूज कर रहे है इसका UI है guys वो बहुत amazing देखने को लगेगा और आप जानते होंगे इसका designer है वो है color जो अभी-अभी मैंने हाले ही में कुछ themes के बार में बात की थी जो इस perfectly match करते हैं और एक animation आपको इसमें देखने को मिलेगा बहुत अलग सा animation जो कि normally मुझे देखने को नहीं मिला था किसी भी theme में कि आप जाब इसको swipe left करते हो राइट करते हो तो हलका सा shake और जो icons है वो भी animated होते है और इसके जो सारे-सारे feature है वो भी perfectly work कर रहे है इस theme में तो इसलिए मुझे यह बहुत ज़रा पसंद आईगी गाइस और यह hands-on performance देती है आपके किसी भी Xiaomi की device में तो यह MI 11 के साथ perfectly work करेगी इसलिए आप इससे simply download कर सकते हो theme store पे unique version 11 का नाम है तो जाओ download करो और एक बार इसको use करके देखना क्योंकि आपको इसको चला के बहुत अच जो स्टेटस बार है मेली जो कि आपने अभी थमनेल में भी देखा होगा वह बहुत यूइक लगता है बहुत colorful लगता है देखने में और साथी साथ इसका जो UI performance है वह भी बहुत अच्छा है मुझे लगा नहीं था कि इतना compatible होगा बेसिकली मैंने अभी दक सिर्फ color OS 7 का review किया है नागे color OS 7 pro का जिसको बिर में मैं वीडियो जल्दी लेके आऊंगा तो आप इसको ट्राई करके देख सकते हो तीम स्टोर से जाके डाउनलोड कर सकते हो बट गाईस इसका UI है वह आप को हैंड्स और प्रफोर्मेंस देगा क्योंकि उसका प्रो वर्जन है color OS 7 में तो बहुत सारा प्यार दिया था अपने उस वीडियो में तो color OS 7 pro भी मैं आपके लिए जल्द लेके आऊंगा हमारे चैनल पे बट अगर आप चाहो तो अभी भी यूस करके देख सकते हो और मैं मैं अपनी वीडियो में आपको बता दूगा इसमें special features क्या-क्या है या इसका UI में क्या-क्या डिफरेंट आपको देखने को मिलेगा color OS 7 से जो इसके designer है वो हाल ही में अभी कुछ unique version 11 theme तो उसमें जो designer थे color उन्होंने ही ये design की है मतलब आप समझ सकते हो जो मैं आपको designer बता रहा हूं उन्होंने सिर्फ एक theme नहीं multiple theme बता ही है जो की बहुत ही unique है तो हर तरह से वो hands-on performance देती है इसलिए आपको quality का material प्रवाइड करता हूं ना कि quantity का तो इसलिए मैं रोज मतलब एक दिन में एक वीडियो डालता हूं ताकि आपको एक perfect theme आपको प्रवाइड की जाए ताकि ऐसा न लगए भाई मैंने theme डाउनोड करके वेस्ट कर दी है अपने data 9th theme है guys वो है 1UI 2.0 dual 1UI 2.0 गाइस Samsung के based है Samsung Galaxy Note 10 के ओपर यह based theme 1UI तो आपको देख चुके होंगे बहुत amazing theme है बट यह उसका upgraded version है जो इसका status बार है guys बहुत amazing है आप इसे simply जाके download कर सकते हो यही नाम अपने same-to-same search कर देना जो कि यहाँ पर show हो रहा है उसके बाद गाइस इसमें ज इसा था कि ठीक ठाक experience था Samsung की feel आ रही बट इसमें Samsung का updated version है मतलब Samsung के जो new phones आ रहे है वैसे UI आपको अपने phone में download कर सकते हो इस theme को download कर के और यह theme भी आपको theme store पे मिल जाएगी आपने simply जाके इसको download कर लेना है और यह जो UI है guys वो बहुत amazing देता है और Samsung की आपको बहुत कमा बनाते हैं MIU 11 के लिए तो मैं आगे भी आपको अगर कोई भी Samsung का निया phone लोंच होता है या कभी नहीं UI आती है वो themes भी मैं आपको provide कर दूँगा मेरे चैनल पर इसलिए subscribe कर लेना गाइस चैनल को जोने अभी तक नहीं किया और जो अभी तक यहां तक पहुंच गया नहीं एक लाक तो बनता है गाइस अब हम बात करते हैं आज की लास्टीम के बारे में जो की है elegant प्यों थीम गाइस अभी तक मैंने इसका review नहीं किया है जल्दी आपको शायद आज या कल तक वह हमारे चैनल पर वीडियो मिल जाएगी elegant प्यों जो थीम है गाइस मतलब जो वह डा experience मिलता है क्या feel होगा उसके बाद मैं आपको कल अपने वीडियो में बता दूगा कि इसमें आपको क्यागा खास मिलने वाले है भाला कि अगर आप खुझ इसको ट्राइक करना चाते हो तो जाके कर सकते हूँ इसका जो नेम है आपने simply search करने है elegant pure आपको यह हमारे जो थीम पर देखने को मिल जाएगी और यह 11 सब्सक्राइब करेंगी गाइस को प्रॉलम आती है तो नीचे में को क्मेंट सेक्शन में भी बता सकते हूँ तो गाइस आज के लिए बस इतना है था यह ठीक टॉप 10 थीम में आपके लिए लाता रहूंगा जब मेरी 100 थीम आपको मैं करूँगा दैन मैं एक और वीडियो निकालूँगा टॉप 20 थीम के बारे में तो अगर आपको वीडियो चाहिए नीचे में को कमेंट सेक्शन में ज़रूर पताना और मुझे यह भी बताना कि आपको इन सभी थीम में से कौसी थीम सबसे ज़्यदा पसंद आई है तो हुआ दो